विश्व की शीर्ष पाँच अर्थव्यवस्थाओं में शुमार भारत न सिर्फ विकास की नई इबारत लिख रहा है, बल्कि नई इबारत रच भी रहा है। देश में आधुनिक इंफ्रास्ट्रक्चर के विकास को लगातार बढ़ाया जा रहा है। पिछले दस सालों में आए बदलाव से मेक इन इंडिया को ये सार्थक बनाते हुए नजर आ रहे हैं। देश में लगातार विकास को बढ़ावा देते हुए सरकार आधारभूत ढांचे का विकास यानी Infrastructure Development तेजी से कर रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में पिछले दस वर्षों में आधुनिक इंफ्रास्ट्रक्चर में भारत ने काफी निवेश किया है, जिसके बारे में पीएम ने तमिलनाडु में अपने दौरे के दौरान जिक्र किया। साथ ही प्रधानमंत्री ने कहा कि आज भारत के विश्व की शीर्ष पाँच अर्थव्यवस्थाओं में शामिल होने से देश में विश्व भर से भारी निवेश हो रहा है, जिसका लाभ देश के साथ-साथ तमिलनाडु को भी मिल रहा है।
पिछले 10 वर्षों में भारत ने आधुनिक इंफ्रास्ट्रक्चर पर बहुत बड़ा निवेश किया है। रोड, रेल, पोर्ट, एयरपोर्ट, गरीबों के घर हो या अस्पताल, आज भारत फिजिकल और सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर पर अभूतपूर्व निवेश कर रहा है। आज भारत दुनिया की टॉप फाइव इकोनॉमी में है। आज भारत पूरी दुनिया में एक नई उम्मीद बनकर उभरा है। बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स भारत में निवेश कर रहे हैं।
इस दौरान तमिलनाडु राज्य को बीस हजार करोड़ से अधिक की विमानन, रेल, सड़क, तेल और गैस, शिपिंग और उच्चतर शिक्षा क्षेत्र से जुड़ी हुई कई परियोजनाओं की सौगात पीएम ने दी।
सेंट्रल गवर्नमेंट के प्रयासों से आज भारत की पोर्ट कैपेसिटी और जहाजों के टर्न अराउंड टाइम में बहुत सुधार हुआ है। कामराजार पोर्ट भी आज देश के सबसे तेजी से विकसित होने वाले पोर्ट्स में से एक है। इस पोर्ट की कैपेसिटी को हमारी सरकार लगभग दो गुना कर चुकी है। अब जनरल कार्गो बर्थ टू और कैपिटल ड्रेजिंग फेज फाइव के उद्घाटन से तमिलनाडु से होने वाले इंपोर्ट एक्सपोर्ट को नई ताकत मिलेगी।
पीएम गति शक्ति योजना के तहत भी देश में इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत बनाने पर काम किया जा रहा है। इंफ्रास्ट्रक्चर किसी भी देश के लिए मुख्य निर्माणकारी खंड है, जिसके जरिए न केवल रोजगार के अनगिनत अवसर निकलते हैं, देश में निवेश बढ़ता है और इसके साथ ही जीवन स्तर में सुधार होता है। देश को विकसित बनाने के लिए सरकार लगातार काम कर रही है, जिसके सकारात्मक परिणाम सामने आ रहे हैं। Bureau report, DD news.
तो जाना आपने किस तरीके से जो Infrastructure Development है वो तेज़ी से हो रहा है और इसका फ़ायदा किस तरीके से हमारे देश को मिल रहा है, अर्थव्यवस्था मजबूत हो रही है। इस पर और अधिक चर्चा के लिए आइए रुख कर लेते हैं। वरिष्ठ आर्थिक पत्रकार अनिल पद्मनाभन जी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अनिल जी, बहुत बहुत स्वागत आपका इकोनॉमी टुडे में।
मुकुल जी धन्यवाद।
जी अनिल जी, आप किस तरीके से देखते हैं अगर पिछले दस सालों की हम बात कर रहे हैं, क्योंकि ना सिर्फ जब विकास की बात की जाती है तो ये ज़रूरी कि जो इबारत है वो सिर्फ कहने के लिए लिखी ना जाए बल्कि रची भी जाए, और वही स्थिति शायद अब हम भारत में देख सकते हैं।
बिल्कुल मुकुल जी, जैसे प्रधानमंत्री ने अभी कहा तमिलनाडु में कि एक जो इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया जा रहा है इस देश में, एक फिजिकल है, सोशल है और डिजिटल है।
जी। हम्म।
ये ये जो इन तीनों का जो मिलन है, इसी इसी में जो हमारी जो जो भारत को अगर विकसित बनना है तो इन तीनों का मेल होना चाहिए और ये हम देख रहे हैं।
जी।
अगर मैं एक ही आंकड़ा आपके पास रखना चाहता हूँ, ये सोशल और डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर का जो फायदा हुआ है आम आदमियों के लिए, पिछले 10 साल में इक्यावन करोड़ बैंक अकाउंट दिए गए हैं और इनमें 28 करोड़ महिलाओं का है।
हम्म। जी। जी। हम्म।
तो आप खुद ही अंदाजा लगा दिए किस तरीके से विकसित भारत में ऐसा एक आधुनिक इंफ्रास्ट्रक्चर बदलाव ला सकता है।
जी बिल्कुल। और अनिल जी, अब से पहले की अगर बात की जाए तो इस तरीके का समावेश जो है वो नज़र नहीं आता था, तो जाहिर तौर पर हम मान सकते हैं कि अभी की जो नीतियां हैं वो आगे की सोच को लेकर चल रही हैं, वो वर्तमान में नहीं बल्कि अगले 25 साल, 50 साल या 100 साल में किस तरीके से जो हमारा देश है और कैसे बेहतरी रास्ते पे जाएगा, इसको लेकर काम हो रहा है।
बिल्कुल, आपने बिल्कुल सही पकड़ा। ये पहले जो आई मीन देश के जो मुद्दे थे वो गरीबी के चारों ओर होते थे।
हम्म।
मतलब गरीबी क्यों बढ़ता है? गरीबी इसलिए होता है कि ये एक्सेस नहीं होता है आम लोगों के पास, चाहे बिजली का हो, कुकिंग गैस का हो, पीने का पानी हो, पढ़ाई, एजुकेशन हो, कुछ भी नहीं होता है।
जी। हम्म।
तो अब जब आप ये सारे फैसिलिटी दे देते हो तो गरीबी का जो मुद्दा है, आप देखें आंकड़े जो है 2000 में 50% लोग गरीबी रेखा के नीचे थे, आज कुछ 16-17% हो गया है।
जी। हम्म। जी। हम्म।
तो ये पिछले 20 साल में जो बदलाव आया है, इस, इससे जो पूरा देश का जो सोच है वो बदल गया है।
जी। हम्म।
अब एक मौका मिला है आगे सोचने का, तो इसी को देखकर ही 2047 का जो प्लान बनाया है सरकार ने, अब नीति आयोग हाल में ही अभी सबके साथ शेयर करेगा कि कैसा प्लान होगा कि 2047 में 26 ट्रिलियन इकोनॉमी बनेगा, डॉलर, 26 ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी बनेगा 2047 में।
जी। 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 जी।
आज भारत सिर्फ 3.5 ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी है।
बिल्कुल अनिल जी, और आप तो इतने लंबे समय से आर्थिक मामलों को कवर भी करते आए हैं, आप किस तरीके से देखते हैं? क्योंकि जब हम पहले कहते थे कि हमारी जो अर्थव्यवस्था है वो दुनिया की 5 शीर्ष अर्थव्यवस्थाओं में से एक बन जाएगी, कोई यकीन नहीं करता था, लेकिन 10वें पायदान से लेकर 5वें पायदान तक हम लाए हैं और लक्ष्य है कि 3 तक इसको जल्द ही पहुंचाया जाए।
सी, अ, अ, मैंने जो अपने आर्थिक जर्नलिस्टिक करियर में जो देखा है, मतलब दो, उन्नीस सौ छियासी से हम लगे हुए हैं, तो जो हमने, अगर आप 2011-12 में भी देखिए, भारत को फ्रेजाइल 5 में दोहराया जाता था दुनिया में कि इसका आर्थिक आंकड़ा ढांचा जो है इतना वल्नरेबल है कि किसी टाइम टूट सकता है, और आज देश में सबसे 5 विकसित देशों में है और 2-3 सालों में तीसरे स्थान पर भी पहुंच जाएगा।
जी। हम्म। जी।
तो ये जो बदलाव है मैंने अपनी करियर में कभी नहीं देखा है।
जी।
तो मतलब एक तरीके से एहसास नहीं होता है कि इतना बदलाव इतनी कम समय में आ सकते हैं।
जी।
तो जैसे ही वापस हम बैंकिंग के उदाहरण पे जाएं, जो बैंक ऑफ इंटरनेशनल सेटलमेंट्स है, ये बैंक ऑफ सेंट्रल बैंक का बैंक है, ये, ये जेनीवा में है।
हम्म। जी। हम्म।
इन्होंने अभी एक हाल में एक स्टडी किया है, उन्होंने कहा कि भारत ने जो 10 साल में जो 51 करोड़ लोगों को बैंक अकाउंट दिया है, ये नॉर्मली 47 साल लगते हैं किसी देश को पाने के लिए।
हम्म।
तो आप समझ लीजिए किस गति से बदलाव आ रहा है इस देश में।
जी। हम्म। बिल्कुल, और तभी तेज़ी से उभरती जो अर्थव्यवस्था है वो हमारे देश की नज़र आती है। और इसी में जब हम मेक इन इंडिया की अगर बात करते हैं, उसको आप कैसे देख पा रहे हैं?
सी मुकुल जी, मेक इन इंडिया का जो मतलब है ये नहीं कि हर चीज भारत में ही बनेगा, बट कुछ चीजें हैं।
हम्म।
एक तो स्ट्रेटेजिक नेचर होता है और दूसरा मतलब जॉब्स की तरफ से होता है।
जी।
तो आप अगर स्ट्रेटेजिक नेचर का, जैसे हम सोचे कि देख, उदाहरण देख लीजिए, हमारा जो डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो यूपीआई जो आपने अभी अपने इंट्रोडक्शन में
जी।
जी।
दोहराया था।
हम्म।
तो अगर यूपीआई नहीं होता, अगर कोई सोचिए कोई जंग हो जाए जैसे रशिया का हुआ यूक्रेन के साथ, तो तुरंत ग्लोब अमेरिकन जो कंपनीज हैं, ये क्रेडिट वीज़ा और मास्टर कार्ड, इन्होंने अपना पूरा सिस्टम बंद कर दिया रूस में।
हम्म। जी। हम्म। जी। जी।
तो अभी सोचिए यही स्थिति भारत में हो, लेकिन हमारा जो एक अपना इंफ्रास्ट्रक्चर है यूपीआई, इसमें भारत को कोई ज़्यादा नुकसान नहीं होगा अगर ऐसा ऐसी स्थिति आई।
हम्म। जी। जी।
तो एक स्ट्रेटेजिक नेचर होता है।
हम्म।
दूसरा होता है कि आपको रोजगार बढ़ाना है, आपको देश को विकसित करना है। तो जैसे अभी तमिलनाडु है, एक फ्रंटलाइन स्टेट है इंडस्ट्रियल ग्रोथ में, अब ये एक ऑटोमोबाइल हब बन गया है।
जी। हम्म। जी।
अब जैसे अभी इसमें एप्पल और बाद में अभी टेक टेक्नोलॉजी भी आ रहा है, तो ये जो एप्पल, लेनोवो, ये सारे असेंबल करने लगे, गूगल भी अभी वहाँ फोन अपना बनाना शुरू करेगा।
बिल्कुल। जी।
तो इससे क्या होता है, रोजगार बढ़ता है और स्किल भी बढ़ता है।
जी।
तो ये भी एक तरीके, तो दोनों हिसाब से देखिए मेक इन इंडिया इसलिए होता है, ये नहीं कि मतलब हर चीज मेक इन इंडिया होगा, वो हो ही नहीं सकता।
बिल्कुल। जी।
इस इस दुनिया में हर एक सत्तर अस्सी परसेंट एक देश में होगा, बाकी किसी देश के लिंक के साथ ही होगा कि वहां से इंपोर्ट करना हो।
जी। बिल्कुल, तभी शायद हम अनिल जी कहते भी हैं कि जो Infrastructure Development की जब हम बात कर रहे हैं तो इसके साथ साथ जो रोज़गार के अवसर हैं वो बढ़ते हैं, ईजी ऑफ लिविंग बढ़ती है और इसके साथ ही जो विदेशी निवेश है वो भी बढ़ता है। कहीं ना कहीं एक विश्वास के तौर पे अब भारत उभर रहा है उसी वजह से।
बिल्कुल, और जो आपने बोला ना, सही बोला, ईज ऑफ बिजनेस और ईज ऑफ लिविंग, जो हम हमारे आम, अरे 20 साल पहले जाइए, आम जिंदगी में इतना फ्रिक्शन रहता था, अगर हमें बैंक से पैसे भी निकालने थे तो हमारा एक डेढ़ घंटा निकल जाता था अपने ही पैसे निकालने में।
जी। जी।
आज वो तुरंत, पहले अभी क्रेडिट कार्ड, एटीएम आया, अब तो यूपीआई आया, हमने क्यूआर कोड स्कैन किया, तुरंत पे कर दिया। और दूसरी बात याद रखिए, ये जो अभी आपने जो आंकड़ा दिया, दिसंबर में 1200 करोड़ ट्रांजैक्शन हुए यूपीआई में।
जी। जी।
मतलब मैं हैरान हूँ, 2016 में 8000 ट्रांजैक्शन थे और इतने कम समय में इतने बड़े। और इसमें और अच्छी बात यह है कि 70% जो है 500 और 200 रुपए नीचे सम के है, मतलब आम जनता जो है इसको यूज कर रहा है, ये नहीं कि एलिट्स ही यूज कर रहे हैं इसको, ये आम लोग भी यूज कर रहे हैं।
जी।
तो ये आम लोगों तक फायदा पहुंच रहा है हर चीज में, हर प्रगति में आम लोगों का भी एक हिस्सा है अभी।
जी। जी बिल्कुल अनिल जी, और ये जो अब नया वर्ष है, वर्ष 2024, इसमें आप किस तरीके से देखते हैं जो Infrastructure Development है वो किस तरीके से और आगे हमें नजर आएंगे?
मुकुल जी, उम्मीद है कि ये गति और पकड़ेगा, क्योंकि जो हम एक उसमें होता है ना कंपाउंडिंग इंटरेस्ट, जो कहते हैं कंपाउंड रेट ऑफ ग्रोथ, आप ग्रोथ पे ग्रोथ पे ग्रोथ करते हो, तो एक तरीके से ग्रोथ एक मतलब स्थिति पे पहुंच गया, अब यहाँ से बढ़ेगा ही। तो आपने अभी देखा होगा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया एक रेट पॉलिसी रिव्यू में उन्होंने पहले जो फोरकास्ट किया था ग्रोथ का साढ़े छः परसेंट था इस दो हज़ार बाईस, सॉरी दो हज़ार तेईस चौबीस में, उसको उन्होंने सात परसेंट कर दिया है।
जी। बिल्कुल।
तो अब ग्रोथ जब बढ़ रहा है तो अब इंफ्रास्ट्रक्चर के जो इन्वेस्टमेंट है रोजाना हम देखते हैं, एक कोई निर्णय होता है, कोई इन्वेस्टमेंट का निर्णय लेता है, और जो जो पहले ही पाइपलाइन में है, तो ये तो और गति पकड़ेगा, और जितना गति पकड़ेगा वो और भी मतलब एक्सेलरेशन होगा, एक मोमेंटम पा लिया है इस देश ने।
हम्म।
तो मुझे तो लगता है 2024 में ये गति और पकड़ेगी।
जी। बिल्कुल, यानी जो Infrastructure Development है उसके साथ साथ हर जगह हर क्षेत्र में जो विकास है वो नज़र आएगा, आपका ये मानना।
बिल्कुल। और मैं ये भी आपके साथ मुकुल जी शेयर करना चाहता हूँ कि जो एक बदलाव जो है ना, मतलब हमारे जो माइंडसेट में पहले जो होता था, अगर आप कुकिंग गैस लो, बिजली लो, पानी लो, हेल्थ लो, कुछ भी लो, ये एक तरीके से एक हम एक प्रिविलेज था।
जी। हम्म।
मतलब आ, फोन जो था आपके पास पैसे हो तो होगा।
जी।
आज जो है हर चीज, मतलब जो सुविधा है हमारी जिंदगी की आम सुविधाएं जो हैं, जो जीने की सुविधाएं हैं, यह प्रिविलेज नहीं रहा, ये मतलब सबको मिल रहा है।
हम्म।
तो ये एक मतलब आप बिल्कुल एक, तो इससे जो बदलाव आ रहा है ना, मतलब ये ये देश का पूरा ढांचा बदलेगा और एक तरीके से एक नींव बना रहा है।
जी। मूलभूत ये बन चुका है अब।
जो हम फ्यूचर ग्रोथ की बात कर रहे थे, मतलब अगले 25 साल का, तो ये जो एक नींव बन रहा है ये बहुत ही एक डिफरेंट और ओरिजिनल नींव है।
जी।
जबकि पहले मैंने बोला 2000 में 50% गरीब थे, अब आप देखोगे मिडिल क्लास जो है आज कुछ 440 करोड़ का है, तो वो अभी।
बिल्कुल। यानी नए भारत का एक बेहद ही मजबूत आधार जो है वो इस इंफ्रास्ट्रक्चर की बदौलत हम कह सकते हैं जो कि इस पर खड़ा हो रहा है।